So hey guys welcome back to my channel artist by Rukhsar four. आज सीरीज़ सिक्स डे है और आज हम बहुत ही यूनिक सा और इजी सा फ्लावर बनाना, बनाएँगे और आपको सिखाएँगे। बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत आसानी से आप ये फ्लावर डिज़ाइन बना सकते हैं। ये हमने ड्रॉ कर लिया है डिज़ाइन। सो गाइस अब हम फ्लावर बनाना स्टार्ट करेंगे। ये हमने ले लिया है red colour zero six two और ये इजीली अवेलेबल हो जाता है, ये कलर बहुत आसानी से मिल जाता है। और अब इसको हम बनाना स्टार्ट करेंगे फ्लावर को और step by step ज़रूर से आप लोग देखिएगा कि हमने कैसे बनाना, कैसे हमने बनाना स्टार्ट किया है। पहले हमने हल्का सा आउटलाइन किया है और एकदम बारीकी से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कैसे हमने स्टार्ट किया और कैसे हमने बनाना शुरू किया है। सो गाइस video को पूरा वॉच कीजिएगा तो आपको समझ में आएगी ये डिज़ाइन। बहुत ही इजी और बहुत आसान सी डिज़ाइन है गाइस। इसको हल्का सा कलर लेके इसको हल्का हल्का सेट देना है। इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से इसको सेट देना। आउटलाइन करने के बाद इसको हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से सेट देना है। सेटिंग करते जाना है गाइस। बिगनर क्लास जो भी चैनल पे नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो मेरे चैनल को पहली बार देख रहा है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक का बटन ज़रूर से दबाएँ और अपनी फैमिली या अपनी फैमिली सर्कल में या फ्रेंड सर्कल में शेयर करो, जिसको भी पेंटिंग पसंद हो उसे तो ज़रूर से शेयर करें। इसी तरीके से देखिए गाइस, मेरे बताने से मतलब मेरे बोलने से ज़्यादा आपको देख के समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरीके से ये डिज़ाइन ड्रॉ की है। सिंपली आपको हल्का हल्का सेट देना है ताकि बीच में थोड़ा सा जो हिस्सा है वाइट पोर्शन वो हल्का हल्का दिखना चाहिए। नीचे से सेटिंग करना और ऊपर से सेटिंग करना। इस तरीके से देख सकते हैं आप, सेकंड पंखुड़ी बना रही हूँ मैं। आपने हल आधा आउटलाइन करना है पंखुड़ी का, हाफ जो फ्लावर है हाफ पंखुड़ी उसको आपने हाफ आउटलाइन करने के बाद आपको हल्का हल्का यहाँ से इस तरीके से सेटिंग करना है। ये देखिए आप आप ये बेडशीट बड़े पिलो, आप पिलो कवर पे या बेडशीट डिज़ाइन या फिर आप सूट पे भी इस तरीके का डिज़ाइन बना सकते हैं। बहुत ही एच डी लुक देगा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा।
सो गाइस ध्यान से देखिए, ये देखिए हमने आ, इस तरीके से भी बना के बताया ताकि आपको एकदम अच्छे से दिखे। मैंने ब्रश को ऊपर से थोड़ा पकड़ लिया है, देखिए आप हल्के हाथ से आपको सेटिंग देनी है, एकदम से ज़्यादा एक बार में ज़्यादा पेंट नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा पेंट करके पेशेंस के साथ पेंटिंग करें प्लीज़। पेशेंस के साथ आप पेंटिंग करेंगे तो आपके पेंटिंग में फिनिशिंग भी आएगी और अच्छा लुक भी आएगा, एकदम से इन्हेंस होके वो डिज़ाइन भी आपको दिखेगी। जो भी बिगनर लोग हैं, जो भी मतलब पेंटिंग सीख रहा है मेरे चैनल के थ्रू, तो प्लीज़ आप बिगनर क्लास ज्वाइन कर लें ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरीके से step by step सारी painting mix and match colour भी हमने सिखाया है। और पत्ती मैंने तीन से चार टाइप की लीफ बना चुकी है। अलग से एक video लीफ बनाने की आएगी, पत्ती बनाने की एक अलग से video मैं ज़रूर से लाऊंगी ताकि आपको जिस तरीके की भी पत्ती बना मतलब बनाना हो तो आप उस तरीके की पत्ती बना लें। हल्का सा देखिए मैंने आउटलाइन किया, उसके बाद से हल्का हल्का सा हमने सेटिंग किया है ऊपर से और नीचे से, और बीच का जो हिस्सा है हमने उसको वाइट कलर ही रखा है। ये देखिए मैंने आधा आधा सेटिंग किया है नीचे से और ऊपर से। उससे क्या होगा, आप जब डिज़ाइन को बनाएंगे तो डिज़ाइन से एकदम से ना एचडी, जैसे फ्लावर में आप देखते हैं रियल जो फ्लावर होता है हल्का सा नीचे से आ, मतलब अगर पिंक कलर का फ्लावर तो हल्का नीचे से आ, रेड रहेगा, ऊपर से हल्का सा रेड रहेगा, फिर बीच में हल्का पिंकनेस रहता। उस तरीके से आपने डिज़ाइन बनानी है। जिस तरीके से हमने बनाया आप देख सकते हैं ध्यान से, इस तरीके से ये डिज़ाइन बनानी है। और फिर हमने यहाँ पे हल्का हल्का ब्राउन कलर सेट किया है। मैं आपको बता दे रही हूँ क्योंकि मेरा कैमरा उस वक्त बंद हो गया था, किस तरीके से यूज़ करना मैं आपको बता देती हूँ। ये हल्का सा ये देखिए ब्राउन कलर लेना है, ये ब्राउन कलर हमने ले लिया और इसको हल्का सा इस तरीके से यूज़ करना है कि ताकि वो एकदम से इन्हेंस होके आए। ये हमने कलर में हल्का सा डिप किया, आपको हल्का ही डिप करना है, उसके बाद हल्की हल्की शेडिंग देना है। ये मैं बता रही हूँ आपको किस तरीके से शेडिंग देना है। मेरा कैमरा उस वक्त बंद हो गया था, इसके लिए मैं आपको बता नहीं पाई। इस तरीके से हल्का हल्का शेडिंग देना है ताकि ये शेडिंग जो है अच्छे से हो जाए। इस तरीके से हल्की हल्की शेडिंग देना, फिर ऊपर से ये शेडिंग देना और उसके बाद से उसको आउटलाइन फ्लावर को ब्राउन कलर से ही आउटलाइन अच्छे से कर देना है। तो देख तो गाइस ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे से ये इन्हेंस हो कि ये डिज़ाइन आ गई है, पूरा एचडी लुक दे रहा है। सो गाइस प्लीज़ अब मेरे चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और लाइक और लाइक का बटन ज़रूर से दबाइएगा। और बेल आइकॉन दबाने से ये होगा कि जब भी मेरी आ, मेरी नई video अपलोड होगी तो आपको सारी नोटिफिकेशन ईजिली आपको मिल जाएगी, सारी video आपके पास अवेलेबल हो जाएगी।
सो गाइस अब यहाँ पे लेना हमने white sorry lemon yellow colour और इसको हमें बीच का जो है फिल करना। आप वाइट कलर से भी फिल कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ लेमन येलो ज़्यादा ही खूबसूरत लग रहा था। इस तरीके से आपने लेमन येलो लेना, देखिए कितना एचडी लुक और बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह ये डिज़ाइन बन के आई है। अब यहाँ पे रेड कलर से हल्का हल्का डॉट कर देना है, ताकि एकदम से इसका जो पराग है एकदम से एचडी में एकदम से रियल लगे। इसके लिए पराग में रेड कलर का हल्का हल्का डॉट करना है। अब यहाँ पे हम पत्ती बनाना स्टार्ट करेंगे। पत्ती के लिए हमने लिया है सैप ग्रीन कलर। आप चाहें तो डार्क ग्रीन कलर भी ले सकते हैं, लेकिन सैप ग्रीन कलर मुझे कुछ ज़्यादा ही पसंद है और ये कैसा एकदम एचडी मतलब एकदम से रियल लुक देता है। इसके लिए मैं भी, मैं यही बोलूँगी कि आप सैप ग्रीन कलर ही बनाएं। और ये हमने राउंड राउंड वाला शेप बनाया इस तरीके से, ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से आपने बनाना है। आप यहाँ पे पेन ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको फ्लैट ब्रश नहीं हो पा रहा तो आप यहाँ पे पेन ब्रश यूज़ कर लें। आप ये सारा फ्लावर जो है आप दो नंबर ब्रश से बनाइए तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा, क्योंकि दो नंबर से सेटिंग अच्छे से हो जाएगी। और जो भी बिगनर है प्लीज़ जो ब्रश है वो छोटे से छोटा ब्रश यूज़ करें, छोटे नंबर का, जैसे कि ज़ीरो वन टू थ्री ऐसे करके आप ब्रश यूज़ करें प्लीज़। फ्लैट ब्रश अगर यूज़ कर रहे हैं तो जी टू नंबर का ब्रश यूज़ करें इस फ्लावर को बनाने के लिए। इस तरीके से ये फ्ला ये बन के रेडी हो चुका है। अब पत्ती की बारी है। अब हम पत्ती को पूरा फिल कर लेंगे सैप ग्रीन कलर से। अच्छे से इसको हमने फिल कर लेना है सैप ग्रीन कलर से। वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको समझ में आएगा। पत्ती को हमने सैप ग्रीन कलर से फिल कर लिया। अब यहाँ पे हम यूज़ करेंगे वाइट कलर। यहाँ आपने वाइट कलर यूज़ करना है, हल्का सा कर्व देते हुए यहाँ पे हमने ब्रश का यूज़ करना है। इस तरीके से अच्छे से ब्लेंड करते हुए इसको ब्लेंड करना है यहाँ पे वाइट को और ग्रीन कलर में मिक्स एंड मैच कर देना ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। प्लीज़ पूरे पेशेंस के साथ ड्राइंग करेंगे तो आपकी डिज़ाइन अच्छी होगी। मैं ये बात कई बार बोल चुकी हूँ, पेशेंस के साथ ड्राइंग करेंगे तो डिज़ाइन अच्छी होगी। इस तरीके से देखिए आप, सेकंड पत्ती बनाना बता रही हूँ। एक तरफ़ ही हमने इसको ऑफ़ वाइट कलर किया सॉरी वाइट कलर में green colour mix and match किया है इस तरीके से। सो गाइस यहाँ पे हमने फिर से वाइट कलर यूज़ करना, हल्का सा वाइट कलर यूज़ करना, ज़्यादा नहीं लेना है, हल्का सा इस तरीके से एक तरफ़ से मैंने ऊपर साइड से ऊपर से मैंने फिल कर दिया और फिर दूसरी साइड से हमने इसको नीचे से फिल करना है इस तरीके से। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से करें और सपोर्ट करें मुझे गाइस, और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दें। और बिगनर क्लास आज सिक्स कंप्लीट होता है, कल सेवन डे स्टार्ट हो जाएगा बिगनर क्लास के लिए। जो भी चैनल पे नए प्लीज़ चैनल को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर से दबा दीजिए। जब भी नई वीडियो आएगी तो आपको ईजिली मिल जाएगी। Thank you thank you for watching, bye bye.